काले रंग की प्लास्टिक के भीतर BMC और ठेकेदार का गैर कानूनी कामकाज। नौ हजार फुट के खाली जमीन पर स्टूडियो का गैर कानूनी कामकाज चल रहा है। इस प्लॉट में गहरा खड्डा कर अवैध बांधकाम किया जा रहा है। आपको बता दें कि इसी वर्ष जनवरी के महीने में मनपा पी उत्तर इमारत व कारखाना विभाग द्वारा तोड़क कार्रवाई की गई थी, तो उक्त कारोबार को संरक्षण क्यों दिया जा रहा है? ऐसे मालाड़ BMC के खिलाफ सवाल उठ रहे हैं। सूत्रों के अनुसार इसमें मनपा अधिकारियों को लाखों रुपए रिश्वत के तौर पर नजराना पेश किया गया है। काम के दौरान लोगों की नजर न पड़े इसलिए प्लॉट की बाउंड्री वॉल के चारों तरफ काले कलर के लगभग बीस से पच्चीस फीट ऊंचा प्लास्टिक लगाया गया है। ज्ञात हो कि मनपा कानून के तहत प्लास्टिक का उपयोग गैरकानूनी है और वह भी जिस क्वालिटी की प्लास्टिक बैन कर दी गई है, यहाँ गैरकानूनी गतिविधि करने के लिए इस्तेमाल होना साफ जाहिर होता है कि मालाड़ BMC के लिए इस कार्य पर कार्रवाई करना मुश्किल है। यहाँ अपने गैर कानूनी कामकाज को छिपाने के लिए अवैध ठेकेदार मनपा के सारे नियमों पर हद पार कर रहा है। यहाँ लगातार शिकायतों के बावजूद पी उत्तर विभाग के सहायक आयुक्त संजोग कबरे हर शिकायत को दरकिनार कर ठेकेदार को संरक्षण दे रहे हैं, जबकि मनपा कानून के मुताबिक जिम्मेदार अधिकारी सहायक आयुक्त संजोग कबरे की इस सिलसिले में सरकारी नौकरी भी जा सकती है। इस खेल में और अधिक जानकारी देते हुए आपको बता दें कि इसमें और भी उच्च अधिकारी शामिल होने का अनुमान लगाया जा रहा है। फिलहाल मनपा के संरक्षण में कानूनों को ताक पर रखकर एक विशेष के लिए कार्य जारी है। मुंबई से सुभाष कोटियन की रिपोर्ट, Indian fasttrack.